नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel jardhari classes में। दोस्तों तो आज हम आपके ला रखे हैं weekly current affairs series में 31 मई से लेकर 6 जून तक के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स क्वेश्चन। दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि प्रत्येक संडे को हमारी यहाँ पे weekly current affairs सीरीज चलती है, जिसमें हम उस वीक के महत्वपूर्ण सेलेक्टिव करंट अफेयर्स क्वेश्चन लेके आते हैं, जिसमें आपको यहाँ पे उत्तराखंड राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय लेवल के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों हम आपके लिए लेकर आ रखे हैं उत्तराखंड जीके ऐप, जिसमें आपको उत्तराखंड सामान्य ज्ञान detail notes, MCQ practice set, Uttarakhand previous year paper, quiz और डेली करंट अफेयर्स देखने को मिलेगा। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए सर्च कीजिए प्ले स्टोर में उत्तराखंड जीके और सर्च रिजल्ट में देखिए उत्तराखंड जनरल नॉलेज के नाम से एसजे ग्रुप का ऐप और इसको इंस्टॉल कीजिए और इसको एंजॉय कीजिए। और हाँ, यदि आपको ऐप पसंद आता है तो इससे 5 रेटिंग देना बिल्कुल ना भूलें।
दोस्तों तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, उत्तराखंड के मनीष कसन्याल ने 1 जून 2021 को विश्व की सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट पर चढ़कर फतेह हासिल की। मनीष कसन्याल किस जनपद से हैं? तो हाल ही में यहाँ पे जो मनीष कसन्याल हैं वो हैं पिथौरागढ़ जनपद के हैं। सी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। मनीष कसन्याल ने डेट भी आपको ध्यान रखनी है यहाँ पे 1 जून 2021 को इन्होंने विश्व की सबसे ऊंची जो चोटी है एवरेस्ट है उस पर चढ़कर फतेह हासिल की है मनीष कसन्याल ने, जिनका संबंध है पिथौरागढ़ जनपद से। तो सी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 1 का। पिथौरागढ़ जनपद के मनीष कसन्याल ने 1 जून 2021 की सुबह एवरेस्ट चोटी पर तिरंगा फहराकर फतेह हासिल की है। और इससे पहले मनीष कसन्याल ने वर्ष 2018 में 5782 मीटर ऊंची है नंदा लपाक चोटी, इसको भी इन्होंने फतेह हासिल किया है। कब किया है? वर्ष 2018 में। तो ये दोनों पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से, तो ये भी आपको जरूर नोट करने हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है यहाँ पे, नीति आयोग ने एसडीजी इंडेक्स 2020-21 की रिपोर्ट जारी की है। इस सूचकांक में उत्तराखंड को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? दोस्तों ये most important, very important question कर दो आप इसको, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसके आने के चांस बहुत ज़्यादा है। तो इसमें उत्तराखंड को यहाँ पे चौथा स्थान प्राप्त हुआ है नीति आयोग की जो एसडीजी इंडेक्स 2020-21 की हाल ही की रिपोर्ट है। तो चौथा स्थान को, चौथा स्थान यहाँ पे उत्तराखंड को प्राप्त हुआ है। अब इस क्वेश्चन के बारे में आप काफ़ी डिटेल्स आपको यहाँ पे बताने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो नीति आयोग ने सतत विकास लक्ष्यों के लिए एसडीजी इंडेक्स इंडिया इंडेक्स 2020-21 की रिपोर्ट 3 जून 2021 को जारी की। रिपोर्ट कब जारी की ये भी आपको डेट नोट करनी है, 3 जून 2021 को। और किस आयोग ने? नीति आयोग ने। नीति आयोग इस एसडीजी इंडेक्स रिपोर्ट को जारी करता है। इस सूचकांक में सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरणीय मापदंडों पर राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की प्रगति का मूल्यांकन किया जाता है। कितना विकास किसने किस क्षेत्र में किया या कितनी प्रगति की, तो इस संबंधित ये रिपोर्ट जारी की जाती है प्रत्येक साल। और देखो ये तीसरी रिपोर्ट है, ठीक है। इससे पहले अभी दो बार तक ये रिपोर्ट जारी की जा चुकी है, 2018 से उसकी शुरुआत हुई।
अब देखो यहाँ पे S D G index India index 2020-21 report में जो टॉप फाइव राज्य हैं, तो नंबर वन केरल जिसने पिछहत्तर अंक प्राप्त किए सौ में से, दूसरे पे हिमाचल प्रदेश और तमिलनाडु जिनको दोनों को इक्वल अंक यानी चौहत्तर अंक प्राप्त हुए सौ में से, तीसरे पे गोवा है इकहत्तर अंकों के साथ और चौथे पे है उत्तराखंड, आंध्र प्रदेश और कर्नाटका, ठीक है, सत्तर अंकों के साथ। तो उत्तराखंड भी किस लिस्ट में है, चौथी लिस्ट में यहाँ पे, और अंक भी आपको ध्यान रखना है उत्तराखंड को कितने अंक प्राप्त हुए, सत्तर अंक। अब देखो अगर एग्जाम इस प्रकार एग्जाम में इस प्रकार क्वेश्चन बन गया कि टॉप हिमालयी राज्य कौन है, तब आपका हिमाचल प्रदेश हो जाएगा, लेकिन अगर सभी राज्यों की बात की जाए तो केरल यहाँ पे टॉप पर है। एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2020-21 रिपोर्ट में सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले राज्य कौन-कौन से हैं, तो सबसे खराब प्रदर्शन किया है यहाँ पे बिहार ने, बावन अंक हैं यहाँ पे बिहार के, झारखंड के हैं छप्पन अंक, असम के हैं सत्तावन अंक और उत्तर प्रदेश के यहाँ पे साठ अंक। अगर हम केंद्र शासित प्रदेशों की बात की जाए तो टॉप थ्री जो केंद्र शासित प्रदेश जिन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया है, तो नंबर वन पर है चंडीगढ़, 79 अंक चंडीगढ़ को मिले हैं। चंडीगढ़ को यहाँ पे केरल से भी ज़्यादा अंक प्राप्त हुए हैं। दिल्ली को अड़सठ हैं और लक्षद्वीप को अड़सठ हैं। देखो केरल को यहाँ पे पचहत्तर अंक हैं। अगर सबसे ज़्यादा अंकों की बात की जाए तो वो चंडीगढ़ को प्राप्त हुए हैं, लेकिन वो एक केंद्र शासित प्रदेश है। तो राज्यों में केरल नंबर वन है और केंद्र शासित प्रदेशों में चंडीगढ़ यहाँ पे नंबर वन है एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2020-21 की रिपोर्ट में। क्वेश्चन नंबर थ्री है यहाँ पे, विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर उत्तराखंड में जीडीपी की तर्ज पर जीईपी लागू करने की घोषणा किसने की? तो हाल ही में जो 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया, तो विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर यहाँ पे हरक सिंह रावत जो कि वन मंत्री हैं उत्तराखंड के, इन्होंने राज्य में जीडीपी की तर्ज पर जीईपी लागू करने की घोषणा की। अब ये जीईपी क्या है इसको आपको समझाने की कोशिश करते हैं। उत्तराखंड के कैबिनेट मंत्री हरक सिंह रावत ने 5 जून 2021 को राज्य में जीडीपी की तर्ज पर जीईपी, जी की फुल फॉर्म क्या है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको जरूर नोट करनी है, ग्रोस इन्वायरमेंट प्रोडक्ट, अगर हिंदी में बात करें तो सकल पर्यावरण उत्पाद। अब देखो ये क्यों उत्तराखंड में लागू की जा रही है इसको समझते हैं पहले। उत्तराखंड में पर्यावरण का संरक्षण बढ़ाने के लिए या कितने यहाँ पे पर्यावरण में के संरक्षण में वृद्धि हो रही है और पर्यावरण का डाटा, जो पेड़ पौधे हैं कुल मिला के पर्यावरण में जो उत्पाद जो प्रोडक्ट है उसके यहाँ पे रिपोर्ट जारी करने के लिए यहाँ पे क्या लागू की जाएगी, जीईपी। जैसे जीडीपी लागू की जाती है देश की या राज्य की ग्रोथ जानने के, तो वैसे पर्यावरण की ग्रोथ और पर्यावरण संरक्षण में ग्रोथ जानने के लिए यहाँ पे प्रोडक्ट में ग्रोथ जानने के लिए, पर्यावरण उत्पाद में ग्रोथ जानने के लिए यहाँ पे जीईपी लागू की जाएगी उत्तराखंड राज्य में। और जीईपी यानी सकल पर्यावरण उत्पाद लागू करने वाला उत्तराखंड देश का पहला राज्य है। तो ये भी आपको जरूर नोट करना है क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है।
क्वेश्चन नंबर चार है यहाँ पे, हाल ही में शिवराज सिंह रावत निसंग का निधन हो गया, हुए थे। तो शिवराज सिंह रावत इनका हाल ही में निधन हुआ है और ये थे एक साहित्यकार। बी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो उत्तराखंड के चमोली जिले के प्रसिद्ध साहित्यकार शिवराज सिंह रावत का 2 जून 2021 को निधन हो गया है और ये एक क्या थे, प्रसिद्ध साहित्यकार थे। इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं, ये आपको जरूर नोट करनी है क्योंकि करंट अफेयर्स की दृष्टि से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। तो पेशावर गोलीकांड का लोहा पुरुष, उत्तराखंड में नंदाजात और सृष्टि का रहस्य, ये इनकी प्रसिद्ध रचनाएं हैं और ऐसी इनकी बहुत सारी वैसे रचनाएं हैं, लेकिन प्रसिद्ध ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको जरूर नोट करनी है। और सम्मान इनको क्या क्या प्राप्त हुए, तो उमेश डोभाल स्मृति सम्मान उन्नीस सौ सत्तानवे से इनको सम्मानित किया गया उन्नीस सौ सत्तानवे में। चंद्र कुमार बर्तवाल स्मृति हिंदी सेवा सम्मान 2005 में इनको सम्मानित किया गया इस पुरस्कार से। उत्तराखंड सैनिक शिरोमणि सम्मान से इनको 2008 में सम्मानित किया गया। और गुमानी पंत साहित्य सम्मान, ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको जरूर नोट करना है। 2010-11 में इनको गुमानी पंत साहित्य सम्मान से सम्मानित किया गया था। क्वेश्चन नंबर फाइव है यहाँ पे, पिथौरागढ़ जिले का पहला मशरूम उत्पादन प्रशिक्षण केंद्र कहाँ बनाया जाएगा? तो पिथौरागढ़ जनपद का जो पहला मशरूम उत्पादन प्रशिक्षण केंद्र बनाया जाएगा मुनस्यारी में। ए ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो उत्तराखंड के यहाँ पे टॉप फाइव करंट अफेयर्स इस वीक के जो थे मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये आपको यहाँ पे बता दिए गए हैं। आपको हमारी weekly current affair सीरीज कैसी लगती है दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं, जिससे हमारा मनोबल बढ़ता है आपके कमेंट से। और लाइक और शेयर अधिक से अधिक जरूर करें ताकि उत्तराखंड के हर अभ्यर्थी तक, हमारा उद्देश्य यही है कि हमको उत्तराखंड के हर अभ्यर्थी तक पहुंचना है, हर अभ्यर्थी तक हमारी ये वीडियो पहुंच सके, हर अभ्यर्थी को इस वीडियो से हेल्प मिल सके। तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है दोस्तों यहाँ पे, युवा प्रधानमंत्री योजना को किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? तो हाल ही में शिक्षा मंत्रालय द्वारा युवा प्रधानमंत्री योजना को लॉन्च किया है। ए ऑप्शन यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का। अब कब ये योजना लॉन्च हुई तो 29 मई 2021 को शिक्षा मंत्रालय के उच्च शिक्षा विभाग ने युवा लेखकों को प्रोत्साहित करने के लिए युवा प्रधानमंत्री योजना 2021 की घोषणा की है। अब देखो यहाँ से किस टाइप के, इस योजना से किस टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं कि युवा प्रधानमंत्री योजना 2021 कब लॉन्च हुई, 29 मई 2021 को। ये किस क्षेत्र से संबंधित है या किससे संबंधित है, तो ये है लेखकों से संबंधित, जो युवा लेखक हैं और 30 वर्ष से जिनकी उम्र कम है वही लाभार्थी इस योजना से लाभ पाएंगे। तो इस योजना का उद्देश्य है भारतीय संस्कृति एवं नवोदित लेखकों को बढ़ावा देना। तो लेखकों से ये संबंध है जो युवा लेखक हैं। भारत के युवा और नवोदित लेखक जिनकी आयु 30 वर्ष से कम है वही इस योजना के लिए लाभार्थी हैं। तो लाभार्थी कौन है? सिर्फ वही है जो युवा क्या है, 30 वर्ष से कम है। अब देखो युवा ये योजना है, इसकी फुल फॉर्म यहाँ पे young upcoming and versatile authors. तो लेखकों के लिए यानी ऑथर्स के लिए क्या है, ये योजना लॉन्च की गई है 29 मई 2021 को। और यहाँ पे पहले क्या होगी, यहाँ पे प्रतियोगिता होगी और उसके बाद सेलेक्टिव जो लेखक हैं उनको चुना जाएगा और साथ ही साथ उनको छः महीने तक पचास हज़ार की राशि यहाँ पे छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी प्रति मंथ। ये भी आपको नोट करना है। क्वेश्चन नंबर सात है यहाँ पे, किस राज्य की सरकार ने कोविड नाइन्टीन के कारण अनाथ हुए बच्चों के लिए मुख्यमंत्री शिशु सेवा योजना शुरू की है? तो यहाँ पे असम राज्य की सरकार ने मुख्यमंत्री शिशु सेवा योजना शुरू की है। किसके लिए? जो बच्चे कोविड नाइन्टीन की वजह से अनाथ हो चुके हैं। और ऐसी कई राज्यों में, उत्तर प्रदेश में भी कई योजनाएं ऐसी लॉन्च हुई है। उत्तराखंड में हाल ही में कौन सी योजना लॉन्च हुई यहाँ पे अनाथ बच्चों के लिए, तो वो हुई मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना। और उसी प्रकार असम में यहाँ पे मुख्यमंत्री शिशु सेवा योजना की शुरुआत की गई है। असम सरकार ने कोविड नाइन्टीन महामारी में अपने माता-पिता को खोने वाले बच्चों के कल्याण के लिए मुख्यमंत्री शिशु सेवा योजना की घोषणा की है। इस योजना के तहत बच्चों को, बच्चों की शिक्षा के लिए अभिभावकों को हर महीने पैंतीस सौ रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी और जिनके माता-पिता दोनों गुजर गए हैं, दोनों की डेथ हो चुकी है, उन्हें आवासीय विद्यालय में सभी व्यवस्थाएं सरकार मुहैया कराएगी। ये मुख्य उद्देश्य है जो कि असम में असम सरकार ने शुरू की है मुख्यमंत्री शिशु सेवा योजना अनाथ बच्चों के लिए, जिनके माता-पिता कोविड नाइन्टीन की वजह से जिनके माता-पिता का निधन हो चुका है। क्वेश्चन नंबर आठ है यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2021, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, डेविड डिऑप। डेविड डिऑप को सम्मानित किया गया है अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2021 से। हाल ही में फ्रांसीसी लेखक डेविड डिऑप ने अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2021 जीता है और वे इस पुरस्कार को जीतने वाले पहले फ्रांसीसी व्यक्ति बन गए हैं। कौन बने हैं? डेविड डिऑप। और यहाँ पे डेविड डिऑप को अंतर्राष्ट्रीय जो ये बुकर पुरस्कार 2021 से किसके लिए प्रदान किया गया? तो उनकी पुस्तक है at night all blood is black. क्या है पुस्तक? At night all blood is black. इस पुस्तक के लिए इनको यानी डेविड डिऑप को अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। क्वेश्चन नंबर नाइन है यहाँ पे, विश्व दुग्ध दिवस कब मनाया जा, जाता है या कब मनाया गया? तो एक जून को मनाया जाता है विश्व दुग्ध दिवस के रूप में। और विश्व दुग्ध दिवस क्यों मनाया जाता है? ताकि दुग्ध की महत्ता पता चल सके और दुग्ध के जो फायदे हैं यानी दूध के जो फायदे हैं उसके बारे में जागरूकता फैलाई जा सके। अब यहाँ पे आप देख सकते हो इस दिवस को संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन यानी एफ ए ओ द्वारा मनाया जाता है। और थीम क्या है विश्व दुग्ध दिवस 2021 की, क्योंकि थीम काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। जो भी दिवस, या तो दिवस में क्या पूछा जाएगा, या तो उसकी डेट पूछी जाएगी वो कब मनाया जाता है, या उसकी थीम पूछी जाएगी जब वो मनाया गया है हाल ही में। तो इसकी थीम है 2021 की पर्यावरण पोषण और सामाजिक आर्थिक सशक्तिकरण के साथ साथ डेयरी क्षेत्र में स्थिरता।
यानी sustainability in the dairy sector along with improving the environment, nutrition and socio economic. तो ये इसकी थीम है दुग्ध दिवस 2021 की। क्वेश्चन नंबर 10 है यहाँ पे, डब्ल्यू एच ओ महानिदेशक विशेष मान्यता पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में डॉक्टर हर्षवर्धन को यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ महानिदेशक विशेष मान्यता पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। और देखो जो डॉक्टर हर्षवर्धन है, क्यों इन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन को तंबाकू नियंत्रण के क्षेत्र में उनकी उपलब्धियों के लिए डब्ल्यू एच ओ महानिदेशक विशेष मान्यता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। क्यों, अब आप समझ गए होंगे क्यों सम्मानित किया गया है, तंबाकू नियंत्रण के क्षेत्र में उल्लेखनीय या उनकी उपलब्धियों के लिए इस पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया है। क्वेश्चन नंबर 11 है यहाँ पे, एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 में किस भारतीय पुरुष मुक्केबाज ने स्वर्ण पदक जीता है? तो हाल ही में यहाँ पे एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 का आयोजन किया गया 24 से 31 मई के बीच में। कहाँ किया गया? दुबई में। और यहाँ पे भा-, किस भारतीय पुरुष मुक्केबाज ने यहाँ पे स्वर्ण पदक जीता है? तो वो जीता है संजीत कुमार ने। बी ऑप्शन यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 11 का। अब यहाँ पे ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसके बारे में काफ़ी डिटेल्स आपको बताना जरूरी है यहाँ पे। तो एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप का यह इकतीसवां संस्करण था जो 24 से 31 मई के बीच आयोजित की गई। यह प्रतियोगिता संयुक्त अरब अमीरात के दुबई शहर में आयोजित की गई थी और संजीत कुमार ने पुरुषों के 91 किग्रा भार वर्ग में बासिली लेविट को हराकर एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 में गोल्ड मेडल यानी स्वर्ण पदक जीता है संजीव कुमार ने। किस वर्ग में? इक्यानवे किग्रा भार वर्ग में वर्ग में। उसके बाद जो भारत के प्रसिद्ध मुक्केबाज हैं अमित पंचाल, इन्होंने एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 में रजत रजत पदक जीता है। और महिला वर्ग में एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 में पूजा रानी भारतीय महिला बॉक्सर ने गोल्ड मेडल जीता है। तो पूजा रानी जो कि भारतीय महिला बॉक्सर है, उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। जबकि पुरुष वर्ग में 91 किग्रा भार के वर्ग में संजीत कुमार ने यहाँ पे स्वर्ण पदक जीता है। क्वेश्चन नंबर 12 है यहाँ पे, माउंट एवरेस्ट फतेह करने वाले पहले एशियाई नेत्रहीन कौन बने हैं? तो झांग होंग, बी ऑप्शन यहाँ पे सही आंसर है, झांग होंग बने हैं पहले एवरेस्ट फतेह करने वाले पहले एशियाई नेत्रहीन। और ये कहाँ के हैं? तो चीन के 46 वर्ष के हैं झांग होंग, जिन्होंने दुनिया के सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले वो एशिया के पहले और दुनिया के वो तीसरे नेत्रहीन व्यक्ति बन गए हैं। झांग ने 24 मई को, कब किया इन्होंने एवरेस्ट को फतेह? 24 मई को दुनिया की सबसे ऊंची चोटी की चढ़ाई पूरी की है। तो ये बन चुके हैं एशिया के ऐसे पहले व्यक्ति जो कि नेत्रहीन हैं और इन्होंने सबसे ऊंची चोटी यानी माउंट एवरेस्ट फतेह हासिल की है 24 मई को।
क्वेश्चन नंबर तेरह है यहाँ पे, विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया गया? तो इकतीस मई को मनाया गया है विश्व तंबाकू निषेध दिवस के रूप में। विश्व तंबाकू निषेध दिवस को मनाने का उद्देश्य क्या है? तो वैश्विक नागरिकों के बीच तंबाकू के उपयोग के खतरों के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देना। और थीम क्या है इसकी? तो कमिट टू क्वाइट यानी छोड़ने के लिए प्रतिबद्ध। काफी इंपॉर्टेंट थीम है विश्व तंबाकू निषेध दिवस 2021 की, कमिट टू क्वाइट यानी छोड़ने के लिए प्रतिबद्ध। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर। इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन यानी आईबीएफ का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो आईबीएफ यानी इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन का नाम बदलकर यहाँ पे Indian broadcasting and digital foundation यानी आईबीडीएफ कर दिया गया है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही आंसर है क्वेश्चन नंबर चौदह का। क्वेश्चन नंबर पंद्रह यहाँ पे नीति आयोग द्वारा जारी सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक दो हज़ार बीस इक्कीस में कौन सा राज्य पहले स्थान पर रहा है? तो अभी आपको ऊपर ही बताया था उत्तराखंड वाले करंट अफेयर्स क्वेश्चनों में, तो टॉप पे कौन रहा? केरल रहा। बी ऑप्शन यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह का। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे नीति आयोग ने सतत विकास लक्ष्यों के लिए S D G India index दो हज़ार बीस इक्कीस की रिपोर्ट तीन जून दो हज़ार इक्कीस को जारी की और इस सूचकांक में सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरणीय मापदंडों पर राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की प्रगति पर मूल्यांकन किया गया है। इसमें शीर्ष स्थान किसने हासिल किया है? केरल ने, जबकि सबसे खराब प्रदर्शन किसका रहा है? बिहार का रहा है। और अगर केंद्र शासित प्रदेशों की बात की जाए तो टॉप पे रहा है यहाँ पे चंडीगढ़। तो ये आपको ऊपर ही बता दिया गया है, फिर भी आप यहाँ पे देख सकते हो टॉप पे है केरल। अगर राज्यों की हम बात करें, उसके बाद हिमाचल प्रदेश और तमिलनाडु चौहत्तर अंकों के साथ दूसरे पे है, गोवा इकहत्तर अंकों के साथ तीसरा स्थान और उत्तराखंड, आंध्र प्रदेश और कर्नाटका यहाँ पे सत्तर अंकों के साथ चौथे स्थान पर हैं। सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले राज्य नंबर वन पर बिहार बावन अंकों के साथ, दूसरे पर झारखंड छप्पन अंकों के साथ, ये सौ में से है, ठीक है अंक। तीसरे पे असम है और चौथे पे है उत्तर प्रदेश। और अगर टॉप थ्री केंद्र शासित प्रदेशों की बात की जाए तो चंडीगढ़ नंबर वन पर है सेवेंटी नाइन अंकों के साथ, दिल्ली दूसरे पे है और तीसरा है लक्षद्वीप। तो दोस्तों ये हो गए आज के महत्वपूर्ण टॉप पंद्रह क्वेश्चन इस वीक के हमने आपके बीच में यहाँ पे आपके बीच में यहाँ पे लाए थे और ये सारे क्वेश्चन सिलेक्टिव है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे आपके आगामी एग्जाम की दृष्टि से। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसे लगी, वीडियो के बारे में कमेंट बॉक्स में अपने राय जरूर दें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। और ये सारे नोट्स आपको कहाँ मिल जाएंगे, हमारे ऐप में मिल जाएंगे। उत्तराखंड जीके आपसे सर्च कर सकते हो प्ले स्टोर में, उत्तराखंड जीके सबसे ऊपर आ जाएगा एस जे ग्रुप का ऐप उत्तराखंड जनरल नॉलेज के नाम से, तो उसको आप डाउनलोड कर सकते हो। वहाँ पे आपको ये करंट अफेयर्स और यही नहीं वीकली जितने भी हमारे करंट अफेयर्स की सीरीज़ की वीडियो हैं वो सारे आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।